How to delete Threads account permanent. दोस्तों, हमने ऐसे ही टॉपिक के ऊपर बहुत सारी वीडियो बनाई है, हमने बहुत सारे अकाउंट जो है permanent delete किए हैं। जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, Instagram का अकाउंट, इसके बाद दोस्तों एम आई यानी रेडमी का अकाउंट, और दोस्तों स्नैपचैट और आपका रियलमी और ओप्पो। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोस्तों स्क्रीनशॉट भी लगा रखा है। ऐसी प्लेलिस्ट मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगी। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे threads की। अगर आपके पास threads का अकाउंट है उसको कैसे permanent delete करना है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले आपका जो प्रोफाइल यहाँ पे लास्ट में आप देख सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे आपके प्रोफाइल आइकन के ऊपर क्लिक कर लेना है और राइट साइड में ऊपर की तरफ टू लाइंस आपको दिखाई देंगी, यहाँ भी आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने काफ़ी सारी सेटिंग्स खुल के आ जाएंगी। दोस्तों आपको यहाँ पे अकाउंट के ऊपर क्लिक कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने काफ़ी सारी सेटिंग आ जाएंगी। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं डीएक्टिव और delete प्रोफाइल। दोस्तों ये आप जो है इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे आपको जो है पढ़ लेना है अच्छे से। आपको प्रोफाइल delete करना है, permanent delete करना है या फिर आप टेम्परेरी delete करना चाहते हो। आपके सामने दो ऑप्शन मिलते हैं, डीएक्टिव प्रोफाइल और delete प्रोफाइल। Delete प्रोफाइल दोस्तों रेड कलर में आपको permanent delete करने का ऑप्शन देता है, तो मैं permanent delete के ऊपर जाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको आपका प्रोफाइल जो है देखने को मिलेगा। यहाँ आपको अपना पासवर्ड डालना है और पासवर्ड डालने के बाद ही जैसे आप यहाँ पे delete के ऊपर जो है क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल के आ जाएगा। दोस्तों इसमें जो है आपको एक महीने का टाइम मिलता है। अगर आप एक महीने के अंदर दोबारा से इसको जो है लॉगिन कर लेते हो तो आपका प्रोफाइल वापस आ जाता है, नहीं तो दोस्तों आपका प्रोफाइल permanent delete कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब भी जरूर करना। दोस्तों अगर आप किसी भी सोशल मीडिया ऐप का अकाउंट delete करना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।